जय हिंद। SSC MTS general awareness की क्लासेज में आप सभी साथियों का स्वागत करते हैं। तो दोस्तों, आप सभी साथियों के लिए SSC MTS एग्जाम से रिलेटेड प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं। यहाँ पे आप लोग इस वीडियो को जरूर देखिएगा, पूरा देखिएगा, बहुत कुछ आप लोग को इसमें सीखने को मिलेगा। और रात की जो क्लास होगी 9 बजे से लाइव क्लास होगी, आप लोग उसमें जरूर जुड़िएगा और उस वीडियो को शेयर भी जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि उसमें हम आप लोगों के लिए प्रैक्टिस प्रश्नों को लेकर आ रहे हैं और आप लोग उसमें प्रैक्टिस प्रश्नों को लाइव क्लास में अच्छे तरीका से कर सकते हैं। डेली क्लास होगी 9 बजे से, ठीक है। तो अभी हम हम लोग फिलहाल में जनरल अवेयरनेस के प्रश्नों को करेंगे जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे फर्स्ट प्रश्न ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे जो फर्स्ट प्रश्न है कि ओडिसी नृत्य शैली मूल रूप से किस राज्य से संबंधित है। सुंदर सा प्रश्न है और इंपॉर्टेंट सा प्रश्न है। तो जो ओडिसी नृत्य शैली है ये उड़ीसा राज्य का जो है मुख्य रूप से नृत्य शैली माना जाता है। किसका? ओडिसी नृत्य शैली उड़ीसा का है। ओडिसी नृत्य शैली जो है उड़ीसा का है, ठीक है। अब थोड़ा सा हम लोग इसके बारे में ध्यान से समझ लेते हैं। भारत के आठ शास्त्रीय नृत्यों में से, भारत के आठ या शास्त्रीय नृत्यों में से एक ओडिसी जो है उड़ीसा राज्य का शास्त्रीय नृत्य के रूप में जाना जाता है, ठीक है। कौन सा? ओडिसी जो है उड़ीसा राज्य का शास्त्रीय नृत्य के रूप में जाना जाता है, ठीक है। इस नृत्य का जो उद्भव है यह मंदिर के देवदासियों द्वारा ऐसा माना जाता है जो मुख्यतः वैष्णववाद और आध्यात्मिक विचारों को व्यक्त करता है, ठीक है। ये जो नृत्य है ओडिसी नृत्य, यह मंदिरों के देवदासियों द्वारा ऐसा माना जाता है, ऐसा कहा जाता है कि जो मुख्यतः वैष्णववाद, मतलब इसके मतलब होता है जगन्नाथ के रूप में विष्णु, मतलब जगन्नाथ के रूप में विष्णु और आध्यात्मिक जो विचारे होते हैं उनको व्यक्त करना, ये जो है वहाँ के नृत्य जो मंदिरों के देवदासी होते हैं उनके द्वारा माना जाता है ऐसा, ठीक है। अब थोड़ा सा हम लोग इसके बारे में और समझेंगे। यहाँ पे बात करते हैं अन्य जो शास्त्रीय नृत्य हैं जैसे भरतनाट्यम, कथकली, मोहिनीअट्टम, कुचिपुड़ी और कथक, शास्त्रीय, मणिपुरी, ये सारे जो हैं अन्य प्रकार के शास्त्रीय नृत्य हैं। तो वही बात यहाँ पे स्पष्ट किया गया है दोस्तों कि जो ओडिसी नृत्य है ये भी जो है नृत्यों में से एक प्रमुख नृत्य के रूप में इसे जाना जाता है, ठीक है। आगे देखिएगा, जो गुरु केलुचरण है, गुरु केलुचरण महापात्रा ने ओडिसी नृत्य को पुनर्जीवित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। कौन थे जो पुनर्जीवित किए थे ओडिसी नृत्य को? तो उनका नाम है गुरु केलुचरण महापात्रा, ठीक है। तो ये नाम इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आते हैं प्रश्न, यहाँ पे सेकेंड प्रश्न ध्यान से देखिएगा।
यहाँ पे जो सेकंड प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य के राज्य विधानमंडल में दो सदन होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट सा प्रश्न है। चार ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल रहा है, महाराष्ट्र, झारखंड, गुजरात और राजस्थान। तो यहाँ पे प्रश्न दिया गया कि विधानमंडल में दो सदन है, विधानमंडल में दो सदन है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए को हम लोग सही करेंगे, महाराष्ट्र हो जाएगा। वह कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? तो वह ऑप्शन महाराष्ट्र हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पे भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक सौ अड़सठ विधानमंडल के गठन का प्रावधान करता है। इसके अनुसार जो प्रत्येक राज्य में एक विधानमंडल होगा, प्रत्येक राज्य में जो होगा एक विधान मंडल होगा। ठीक है, तो वही है आर्टिकल जो एक सौ अड़सठ है, ये विधानमंडल के गठन का प्रावधान करता है। इसे ध्यान में आप लोग रखिएगा कि जो भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक सौ अड़सठ है ये विधानमंडल के गठन का प्रावधान करता है और इसके अनुसार प्रत्येक राज्य में कितने विधानमंडल होते हैं, तो एक होते हैं। और यहाँ पे प्रश्न में जिक्र किया गया है कि विधानमंडल में दो सदन है, किस राज्य में है, तो महाराष्ट्र में है। ठीक है, समझ में आ गया, इतना कुछ क्लियर है। आगे देखेंगे जो प्रश्न है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी बताया गया है जो राज्य एवं विधानसभा, जैसे यहाँ पे बात करेंगे जहां विधान परिषद हो उसमें विधान परिषद भी शामिल होते हैं, से मिलकर बना है। जैसे वर्तमान में बात करेंगे छह राज्यों में विधानमंडल जो है द्विसदनीय है, छह राज्यों में जो है विधानमंडल जो है द्विसदनीय है। जैसे बात करेंगे उत्तर प्रदेश, बिहार हो गया, महाराष्ट्र हो जाएगा, कर्नाटक होगा, आंध्र प्रदेश होगा और तेलंगाना होगा। तो ये इंपॉर्टेंस है, ये ध्यान में रखना होगा। और आप लोग देखे हैं कि कैसे प्रश्न जो है द्विसदनीय विधानमंडल से आया है। तो छह राज्य हैं जहां पे विधानमंडल के द्विसदन है, दो सदन है, और आप लोग उस छह राज्य का नाम को अच्छे तरीका से याद करिएगा। उत्तर प्रदेश हो जाएगा, यूपी, बिहार होगा, महाराष्ट्र होगा, कर्नाटक होगा, आंध्र प्रदेश होगा और तेलंगाना हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया। आगे हम लोग बढ़ेंगे। यहाँ पे जो अगला प्रश्न है, थर्ड प्रश्न है कि ए होल डैश की राजधानी थी। बहुत मुख्य प्रश्न है। ए होल जो है ये किसकी राजधानी है? चोलों का है, पल्लवों का, चालुक्यों का, पांडवों का। तो सी ऑप्शन हम लोग यहाँ पे सही करेंगे, चालुक्यों की राजधानी है। ये जो ए होल है ये किसकी राजधानी है? तो चालुक्यों की राजधानी है। ठीक है, समझ गए। अब हम लोग थोड़ा सा चालुक्यों के बारे में समझ लेते हैं। चालुक्य जो है, ये चालुक्य जो वंश है ये छठी शताब्दी से बारहवीं शताब्दी तक दक्षिण और मध्य भारत में शासन किए थे। चालुक्य वंश जो है दोस्तों ये छठी शताब्दी से लेकर बारहवीं शताब्दी तक दक्षिण भारत में क्या किया है? शासन किया है। ठीक है, इसकी प्रार, इसकी प्रारंभ जो राजधानी है ये होल है।
इसकी प्रारंभ राजधानी एहोल है, ये कर्नाटक को बनाया गया, ठीक है। एहोल मतलब कहाँ पे है, तो कर्नाटक में है। बाद में पुलकेशिन प्रथम ने राजधानी इसका बदामी कर दिया गया। तो देखिए ध्यान में रखिएगा, इसकी जो पहली राजधानी थी चालुक्य वंश की वह थी एहोल, ठीक है। लेकिन बाद में जो पुलकेशिन प्रथम आया उन्होंने इस राज्य की जो राजधानी है इसकी राजधानी बादामी कर दिया, ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई इश्यू नहीं है। तो आगे देखेंगे हम लोग जो चौथा प्रश्न है, ध्यान से देखिए। चौथा प्रश्न है कि कोणार्क नृत्य उत्सव जो है भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? कोणार्क। तो ऑप्शन देखेंगे कर्नाटक, उड़ीसा, झारखंड और राजस्थान। तो राइट आंसर जो यहाँ पे होगा यह ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा कोणार्क। आप लोग को तो पता ही है कोणार्क कहाँ का नृत्य है, तो कोणार्क जो हो जाएगा उड़ीसा का हो जाएगा, कोणार्क जो हो जाएगा उड़ीसा का हो जाएगा। समझ में आ गया दोस्तों? तो आप लोग यहाँ पे देखिएगा कोणार्क जो नृत्य है, कह सकते हैं कोणार्क नृत्य या उत्सव, ये कोणार्क जो है उड़ीसा राज्य में पिछली कई वर्षों से आयोजित किया जा रहा है। तो ध्यान में रखिएगा जो कोणार्क है ये उड़ीसा राज्य का मुख्य नृत्य के रूप में जाना जाता है। समझ में आ गया? यहाँ पे बात करेंगे इसकी शुरुआत जो है 1986 में हुई है, इसकी जो शुरुआत है 1986 में हुई है। अब यहाँ पे देखिए क्या इसकी जो उड़ीसा जो कोणार्क है ये क्यों प्रसिद्ध है, तो आप लोग देख सकते हैं कोणार्क के जो है बहुप्रतिष्ठित सूर्य मंदिर को देखने के लिए आने वाले ओपन एयर ऑडिटोरियम में आयोजित होने वाला यह त्यौहार दूर दूर से आने वाले लोगों को रोमांचित और मंत्रमुग्ध कर देता है। तो मतलब बात करेंगे जो ये कोणार्क का मंदिर है ये तो उड़ीसा, ये तो उड़ीसा में है, पता चल गया, सूर्य मंदिर है, ठीक है। इसको देखने के लिए बहुत सारे सैलानी यहाँ पे आते हैं, दूर दूर से आते हैं। और या ये जो देखते हैं एयर ऑडिटोरियम में इसको आयोजित होने वाला ये त्यौहार है और इस त्यौहार को देखने के लिए बहुत दूर दूर से लोग यहाँ पे आते हैं। समझ में आ गया? आगे यहाँ पे देखेंगे जो फाइव प्रश्न है, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा जो फाइव प्रश्न है कह रहा है कि Modi government new surge of communalism पुस्तक के लेखक कौन है? न्यू सर्ज ऑफ कम्युनलिज्म जो पुस्तक है इसके लेखक का क्या नाम है? मोदी गवर्नमेंट की बात क्या है तो सीताराम येचुरी, याद रखिएगा। यहाँ पे जो राइट आंसर की बात करेंगे बी ऑप्शन सही होगा, सीताराम येचुरी जो होंगे इनके द्वारा जो पुस्तक लिखा गया है Modi government new surge of communalism, ये पुस्तक है, ठीक है, सीताराम येचुरी के है, जो मुख्यतः इंपॉर्टेंट है और SSC MTS एग्जाम में आया हुआ भी है। ओके, अब थोड़ा सा इनके बारे में समझ लेते हैं। Modi government new surge of communalism नामक पुस्तक के जो लेखक हैं ये पूर्व राज्य पूर्व राज्यसभा सदस्य भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के जो सचिव हैं सीताराम येचुरी, इनके द्वारा ये पुस्तक को प्रकाशित किया गया, ठीक है। इस पुस्तक में 2014 के बाद लोकतांत्रिक बुनियादों को होने वाले खतरों पर लेखकों के कुछ लेखों को लेखों का संग्रह किया गया है। ये जो पुस्तक है, ये पुस्तक के बारे में जो मतलब इसके अंदर की जो भावनाओं को लिखा गया है, ये बताया गया है कि जो लोकतांत्रिक बुनियादी है और उसके होने वाले जो खतरे हैं लेखक, तो इसके बारे में ये लेखकों लेखों का संग्रह इसके अंदर बताया गया है, ठीक है। तो इस पुस्तक का नाम के लेखक का नाम जरूर ध्यान में रखिएगा। न्यू सर्च ऑफ कम्युनलिज्म जो पुस्तक है ये सीताराम येचुरी का है। आगे देखेंगे जो प्रश्न है हम लोग अगला जो छह प्रश्न है, छह प्रश्न करें कि 1846 में ब्रिटिश साम्राज्य के बीच लाहौर और ब्लैंक्स दिया गया, डैश की संधि पर हस्ताक्षर किया गया था। लाहौर और डैश की संधि पर हस्ताक्षर किया गया था तो महाराजा महाराजा रणजीत सिंह, यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो रहा है क्योंकि महारानी चांद कौर ये नहीं होगा, यहाँ पे महाराजा दलीप सिंह नहीं होंगे और डी ऑप्शन दिया है महाराजा खड़क सिंह, तो यहाँ पे महाराजा रणजीत सिंह ना। 1846 में ब्रिटिश साम्राज्य के बीच लाहौर और डैश की संधि, तो महाराजा रणजीत सिंह की संधि पर हस्ताक्षर किया गया था। तो ये चीज आप लोग को पता चल गया। थोड़ा सा साथियों यहाँ पे मेरा कंफ्यूजन हो रहा है क्योंकि 1846 की बात किया है, ब्रिटिश साम्राज्य के बीच जब लाहौर और उसकी संधि पर हस्ताक्षर किया गया था वह महाराजा रणजीत सिंह नहीं, कंफ्यूजन हो गया हम हमको भी। यहाँ पे महाराजा दलीप सिंह कर लीजिएगा, सी ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो रहा है दोस्तों, यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो रहा है, महाराजा दलीप सिंह, ठीक है। कंफ्यूजन हो गया, उसके लिए क्षमा चाहते हैं। तो यहाँ पे आप लोग ध्यान से देखिएगा, जो प्रथम आंग्ल सिख जो युद्ध हुआ था 1845 से 46 के अंतर्गत, यहाँ पे ब्रिटिश साम्राज्य जो था ये पांच सिख साम्राज्य के मध्य लड़ा गया था, ठीक है। इस समय जो सिख साम्राज्य के जो शासक थे वह राजा दलीप सिंह थे। इनकी पांच वर्ष की आयु की एक अल्प वयस्क शासक के रूप में इनको जाना जाता था, पांच वर्ष की आयु से है, ठीक है। इनकी जो संरक्षिका थी महारानी जिंदा कौर थी, इनकी जो संरक्षिका थी महारानी जिंदा कौर, देख सकते हैं यहाँ पे महारानी चांद कौर दिया गया, ठीक है। और महारानी जो जिंदा कौर है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये संरक्षिका है, ठीक है, इनकी रक्षा करने वाली, ठीक है, संरक्षक करने वाली। ओके, समझ में आ गया। जो प्रथम आंग्ल सिख युद्ध का अंत हुआ था वह लाहौर की संधि में हुआ था, याद रखना होगा। जो प्रथम आंग्ल सिख जो युद्ध हुआ था इसका अंत जो हुआ था लाहौर की संधि में हुआ था, ठीक है। और प्रथम आंग्ल सिख युद्ध के समय भारत के जो गवर्नर थे उस समय लॉर्ड हार्डिंग थे, याद रखना होगा। प्रथम आंग्ल सिख युद्ध के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे तो लॉर्ड हार्डिंग थे, ध्यान में रखना होगा। सिख साम्राज्य के महान शासक राजा रणजीत सिंह थे। सिख साम्राज्य के जो महान शासक थे उनका नाम राजा रणजीत सिंह था, ठीक है दोस्तों, इतना क्लियर हो गया।
ये भी देख सकते हैं अठारह सौ तिरानवे के 40 में इनके मृत्यु के बाद जो सिख साम्राज्य का क्या हो गया, पूरी तरह से पतन हो गया। समझ में आ गया। आगे देखेंगे जो यहाँ पे सेवन प्रश्न है, सेवन यहाँ पे जो प्रश्न कर रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय रेगिस्तान की एकमात्र बड़ी नदी है। बहुत इंपॉर्टेंट सा यह प्रश्न है। भारतीय रेगिस्तान की बात क्या है और एक बड़ी नदी है, तो कोसी, लूनी, बनास और बेतवा। तो बी ऑप्शन यहाँ पे हम लोग टिक करेंगे सही, लूनी नदी है। कौन सी नदी है दोस्तों? तो लूनी नदी है। ठीक है, क्लियर है। अब थोड़ा सा हम लोग लूनी नदी के बारे में समझ लेते हैं। लूनी नदी जो है दोस्तों, यह उत्तर पश्चिम भारतीय राज्य राजस्थान की नदी है। राजस्थान की नदी कौन सी है? लूनी नदी है। ठीक है, जो थार मरुस्थल की एक महत्वपूर्ण नदी के रूप में लूनी नदी को जाना जाता है। ठीक है, इसका उद्गम की बात करेंगे तो अरावली पर्वत श्रृंखला के जो राजस्थान अजमेर के जो नंगा पहाड़ियां है वहां से होता है। लूनी नदी का जो उद्गम स्थल है ये अरावली पर्वत श्रृंखला से लेकर नंगा पहाड़ियों से होता है। ठीक है, और लगभग कुछ दूरी तय कर यह गुजरात के कच्छ के रन में दलबली भूमि में यह विलुप्त हो जाती है। कौन सी नदी? तो लूनी नदी। ठीक है, समझ में आ गया। नेक्स्ट आते हैं प्रश्न। और देखिए यहाँ पे भी कुछ बताया गया, इसकी जो सहायक नदियां हैं कौन कौन सा, जवाई, सुकड़ी, जोजरी, बाड़ी, ये सब जो है इनकी सहायक नदियां है। और इसके प्रदूषण के कारण जो कारण इसके जैविक मरुस्थल की संज्ञा इसको दी गई है, जैविक जैविक मरुस्थल। ठीक है, जो राजस्थान में स्थित है। क्लियर है। अगला यहाँ पे जो प्रश्न हम लोग देखेंगे, जो एट प्रश्न है कि व्यापकत्व के सिद्धांत का प्रतिपादन निम्न में से किसके द्वारा किया गया था। व्यापकत्व के सिद्धांत का जो प्रतिपादन है ये लॉर्ड डलहौजी के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? लॉर्ड डलहौजी के द्वारा किया गया था। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। तो व्यापकत्व के सिद्धांत के बारे में आप लोग को हम बताते हैं। व्यापकत्व के जो व्यापकत्व के जो सिद्धांत है इसके प्रतिपादक लॉर्ड डलहौजी को जाना जाता है। ठीक है, इसे चूक का सिद्धांत या डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स भी कहा जाता है। प्रश्न आता है दोस्तों, यहाँ से बहुत ही इंपॉर्टेंट सा प्रश्न आ सकता है इस पॉइंट से। चूक का सिद्धांत या डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स लैप्स इसके प्रतिपादक कौन थे? तो लॉर्ड डलहौजी थे। ठीक है, ध्यान में रखना होगा। ये भी जो है व्यापकत्व का जो सिद्धांत है ये लॉर्ड डलहौजी है इसके प्रतिपादक। इतना कुछ क्लियर है। यहाँ पे जो राज्य हड़प नीति है, आप लोग सुने होंगे, इतिहास जब पढ़ते होंगे तो राज्य हड़प नीति के बारे में आप लोग पढ़ते होंगे। ठीक है, तो राज्य हड़प नीति होती क्या है, इस ये क्या है, तो देखेंगे राज्य जो हड़प नीति है इसके अनुसार हिंदू राजाओं को दत्तक पुत्र, दत्तक पुत्र किसको कहा जाता है? जो उत्तराधिकारी होते हैं। ठीक है, गोद लेने से रोक दिया गया, ठीक है, मतलब दत्तक पुत्र को गोद लेने से रोक दिया गया। और तथा यदि किसी राजा की मृत्यु बिना जैविक उत्तराधिकारी के हो जाती है तो ऐसे राज्य को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में शामिल करने का प्रावधान किया गया है और इसी को, इसी राज्य को हड़प नीति भी कहा जाता है। समझ में आ गया? कहने का यहाँ पे मतलब है कि जो हिंदू राजाओं के जो दत्तक पुत्र होते हैं उनको गोद लेने से रोक दिया गया, ठीक है, सिंपल सी बात है। और यहाँ के किसी भी राजा की अगर मर जाते हैं, मृत्यु हो जाती है, तो जो वहाँ के जैविक अधिक उत्तराधिकारी हो जाते हैं। अगर राजा की मृत्यु हो गया तो उनके जो राजा की मृत्यु बिना ही वहाँ के जैविक अधिकारी के हो जाती है, ठीक है। ऐसे राज्यों को British East India company company में शामिल करने का प्रावधान होता है, जिसे राज्य हड़प नीति कहा जाता है। इसके अनुसार बात करेंगे जो शामिल राज्य है सत्रह है, अठारह सौ अड़तालीस जैतपुर या संभलपुर अठारह सौ उनचास, बघाट अठारह सौ पचास, छोटा उदयपुर अठारह सौ बावन, झांसी अठारह सौ तिरपन, नागपुर अठारह सौ चौवन, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, ये इसमें ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में ये सारे जो राज्य हैं इनको शामिल किया गया है, ठीक है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे जो नाइन प्रश्न है यहाँ पे कि गुलाम वंश के शासक गयासुद्दीन बलबन बारह सौ पैंसठ से बारह सौ छियासी इनकी उपाधि धारण की थी। मतलब बलबन की जो उपाधि धारण किस किसने की थी, सुंदर सा प्रश्न है। तो जिल ए इलाही, भगवान की छाया में इनको जाना जाता है, भगवान की छाया जिल ए इलाही को जाना जाता है। ऑप्शन सी यहाँ पे सही हो रहा है, जो गुलाम वंश के शासक हैं गयासुद्दीन बलबन, ध्यान में रखना होगा। गुलाम वंश के शासक कौन है दोस्तों, याद रखिएगा, तो गयासुद्दीन बलबन है, ठीक है। इन ये जो है इनकी उपाधि धारण किसके द्वारा किया गया था, तो जिल ए इलाही, ठीक है, ये भगवान की छाया इनको कहा जाता है। विश्व के रक्षक जहां पनाह, ध्यान में रखिएगा। महल की रोशनी नूर महल, विश्वास का प्रकाश नूर अल दीन, ये ध्यान में रखिएगा। ये जो बलबन है ये जिल ए इलाही की उपाधि धारण की है, ठीक है, समझ में आ गया। अब हम लोग गयासुद्दीन बारे के में समझ लेते हैं, ये तो आप लोग को बता दिए। इनका मूल नाम बहाउद्दीन है, ये एक इलबरी तुर्क थे। इसने तुर्कान ए चहलगानी का दमन किया। जो ये गयासुद्दीन बलबन है इन्होंने तुर्कान ए चहलगानी का दमन किया और राजस्व के सिद्धांत के प्रतिपादन किए। कौन? तो गयासुद्दीन बलबन। समझ में आ गया। इनके अनुसार अगर राजा की बात करेंगे तो नेगत ए खुदाई, जिसको ईश्वर का प्रतिनिधि कहा जाता है, नेगत ए खुदाई जिनको ईश्वर का प्रतिनिधि कहा जाता है। और बलबन की जो हत्या है सैनिकों द्वारा बारह सौ छियासी में कर दी गई थी। बलबन की हत्या हो गया था बारह सौ छियासी में हत्या कर दिया गया था उसके सैनिकों के द्वारा ही। और इसका मकबरा जो है मेहरौली में है। मेहरौली कहाँ पे है? दिल्ली में है। क्लियर है दोस्तों, समझ में आ गया। नेक्स्ट आते हैं प्रश्न दस।
यहाँ पे दस प्रश्न है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में वित्तीय वर्ष डैश तक चलता है। तो भारतीय अर्थव्यवस्था में जो वित्तीय वर्ष होता है वह एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च तक चलता है। एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च तक चलता है, ठीक है, जो वित्तीय वर्ष है भारतीय अर्थव्यवस्था में। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक चलता है। इसके दौरान जो सरकार है अपने विभिन्न योजनाओं एवं लक्ष्यों के माध्यम से भारत की विकास दर को निश्चित करती है, सुनिश्चित करती है कि हम भारत की, भारत को हम आगे की तरफ कैसे लेके जा सकते हैं, ये सारी चीज़ ये भारत सरकार करती है, ठीक है। भारत में कृषि वर्ष जो है एक जुलाई एक जुलाई से लेकर तीस जून तक चलता है। भारत में जो बैंकिंग वर्ष है ये एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च तक चलता है, ठीक है। और वर्तमान समय में जो भारत की अर्थव्यवस्था है विश्व की पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था है, इसे ध्यान में रखना होगा। भारत की अर्थव्यवस्था जो है विश्व की कौन सी बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में जानी जाती है, तो पांचवी अर्थव्यवस्था के रूप में जानी जाती है, ठीक है। आगे देखेंगे जो प्रश्न इलेवन है, यहाँ पे इलेवन जो प्रश्न है कि सैम आग, सैम जो है ये आग्नेय चट्टान के उदाहरण की चर्चा करता है, या निम्नलिखित में से कौन सा हो सकता है आग्नेय चट्टान। तो यहाँ पे अति असीता सम दिया गया है, ये ऑप्शन डी ऑप्शन सही रहा, असीता सम, ठीक है, ये आग्नेय चट्टान की चर्चा कर रहा है। तो आप लोग अति अतिसा सम के बारे में जो जानते हैं उसका नाम है बेसाल्ट चट्टान, ठीक है। अतिसबा अतिसामा जो सम अतिस अतिसा सम जो है ये चट्टान, इसे बेसाल्ट चट्टान के रूप में जाना जाता है। समझ में आ गया। बेसाल्ट चट्टान जो है एक प्रकार की बहुभेदी आग्नेय चट्टान भी है। इसका निर्माण बेसाल्टी लावा के धरातल की वजह से तेजी से जमने से होता है बेसाल्ट चट्टान का, ठीक है। यह कण विहीन और गैर रवेदार के रूप में पाई जाती है। ये कण विहीन भी और गैर रवेदार के रूप में भी पाया जाता है। बारह प्रश्न की बात करेंगे, जो नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत के किस बौद्ध स्थल पर गौतम बुद्ध ने सबसे पहले धर्म का प्रचार किए थे, कौन सा स्थल था? तो उस स्थल का नाम हो जाएगा यहाँ पे सारनाथ। कहाँ पे किए थे? तो सारनाथ में किए थे, ठीक है। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। तो यहाँ पे देखेंगे गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व शक गणराज्य के लुम्बिनी में हुआ था। 35 वर्ष की आयु में बोध गया बिहार में इन्होंने ज्ञान की प्राप्ति किए थे और उसके बाद जो उपदेश दिए थे वाराणसी के निकट सारनाथ में इन्होंने अपना उपदेश दिया था। तो ध्यान में रखना होगा, उपदेश दिए थे कहाँ पे? सारनाथ में, जो वाराणसी के नज़दीक है। और जो ज्ञान की प्राप्ति होता बिहार में जो बोध गया है वहां पे हुआ था, जिसे धर्म चक्र परिवर्तन भी कहा जाता है, ठीक है। इनकी मृत्यु जो है मल्ल गणराज्य के कुशीनगर में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व इनकी मृत्यु हुआ था। मतलब पाँच सौ तिरासी में ईसा पूर्व इनका जन्म हुआ था, ठीक है, और चार सौ तिरासी ईसा पूर्व इनका मृत्यु हो गया था। ये ठीक समझ में आ गया। ज्ञान की प्राप्ति किए थे बोधगया में जो बिहार में है पैंतीस वर्ष की आयु में, और ये उपदेश दिए थे सारनाथ में। इतना कुछ क्लियर है, जिसको धर्म चक्र परिवर्तन के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट आते हैं प्रश्न यहाँ पे थर्टीन है थर्टीन प्रश्न है कि बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? तो बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र N A C O three होता है। यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो एन ए एच इस तरह है और इसके बाद सी ओ थ्री इस तरह है, ठीक है, तो नीचे दिया गया है, ठीक है, समझ में आ गया। तो आप लोग देख सकते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट जो है एक प्रकार का कार्बनिक यौगिक है जिसे मीठा सोडा या खाने वाला सोडा के नाम से जाना जाता है। सूत्र N A H C O three होता है। I U P C name की बात करेंगे तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट होता है। जो बेकिंग सोडा का बात करेंगे जो I U P C name है ये सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट होता है। क्लियर आ गया। इसका उपयोग बात करेंगे तो सोडा युक्त पेय पदार्थ के रूप में, अग्निशामक के रूप में किया जाता है। सोडा युक्त पेय पदार्थ के रूप में आ, या कह सकते हैं अग्निशामक के रूप में जो है बेकिंग सोडा का उपयोग किया जाता है। क्लियर है दोस्तों, जिसको खाने वाला सोडा कहा जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे जो फोर्टीन प्रश्न है कि सरकार द्वारा ब्लैंक्स दिया गया है, इससे लड़ने के लिए अंत्योदय अन्न योजना की शुरुआत की गई थी। किसके लिए अंत्योदय अन्न योजना की शुरुआत की गई थी? तो गरीबी के लिए। किसके लिए? गरीबी के लिए। जिस तरह आप लोग राशन कार्ड लेते हैं तो उसमें बहुत सारा होता है, बीपीएल होता है, अंत्योदय होता है, ये सारी चीज़ होते हैं ना प्रोसेस। तो उसमें बहुत सारे किसान जो होते हैं गरीबी रेखा से जो नीचे होते हैं उनको बहुत सारा ज़्यादा अनाज मिलता है, जो ऊपर होते हैं उनको बहुत ज़्यादा मतलब कम अनाज मिलता है। ये सारा प्रोसेस होता है, आप लोग जानते होंगे जिनके पास होगा, ठीक है। सरकार द्वारा गरीबों से लड़ने के लिए अंत्योदय अन्न योजना की शुरुआत दिसंबर 2000 शुरू से की गई थी, ठीक है, 2000 से शुरू किया गया था। इसके तहत राज्य के जो भीतर लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अधीन कवर किए गए गरीबी रेखा से जो नीचे होते हैं, मतलब इसके गरीबी रेखा से जितने भी लोग होते हैं, परिवार हैं, उनको दो रुपये प्रति किलोग्राम गेहूं और तीन रुपये प्रति किलोग्राम चावल प्रदान किया जाता था, ठीक है। ये जो दिया जाता था पहले दिया जाता था, लेकिन एक अप्रैल इसे 2022 से बढ़ाकर 25 केजी से बढ़ाकर 35 केजी प्रति परिवार प्रति मतलब प्रति परिवार पर, मतलब एक फैमिली जो है उसके ऊपर प्रति माह देने का जो है भारत सरकार नियम लागू कर दिया कि उस परिवार को प्रति माह जो है आप लोग को देना है। तो कहाँ पे? तो जो राशन जहाँ पे हम लोग लेने जाते हैं वहाँ पे ये अन्न जो है मिल सकता है। भारत सरकार के खाद्य और सार्वजनिक वितरण विभाग द्वारा इसे दिया जाता है। जो खाद्य और सार्वजनिक वितरण विभाग है उसके द्वारा ये सारे जो गेहूं है, चावल है, प्रदान किया जाता है, ठीक है। आगे देखेंगे जो पंद्रह प्रश्न है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जो लिंगा अनुपात लगभग था ये कितना था? तो 1000 पुरुष पर 940 महिलाएं थी। याद रखिएगा 1000 पुरुष पर 940 महिलाएं थी, ये तो आप लोग को पता होगा क्योंकि 2011 की जनगणना स्वतंत्र भारत की सातवीं जनगणना थी, पंद्रहवीं रूप से था, याद रखिएगा। और इस जनगणना के आयुक्त जो थे एस चंद्रमौली जी थे, एस चंद्रमौली जी थे इस आयुक्त, इसके आयुक्त, इस जनगणना के आयुक्त। जनगणना 2011 के अनुसार जो थे बात करेंगे 1000 पुरुषों पर 940 महिलाएं, ठीक है। और भारत में सर्वाधिक लिंगानुपात की दर देखेंगे पहले केरल, इसके बाद पुदुचेरी, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़। इंपॉर्टेंट है, इसका क्रम भी ध्यान में रखना होगा। ये आता है प्रश्न, बहुत बार आया हुआ है प्रश्न साथियों, याद रखिएगा। पहले केरल, पुंदुचेरी, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़। ठीक है, तो आज आपके लिए ऐसे ही प्रश्न इंपॉर्टेंट लिए थे SSC MTS एग्जाम के लिए। कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा।